हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। जैसे कि आप सबको पता है, आज हमारी ज्योमेट्री टॉपिक की तीसरी क्लास है। अभी तक हमने इसकी दो क्लास कर लिया और उसमें कुछ कॉन्सेप्ट सीखे हैं और चौदह क्वेश्चंस कर लिया। आज हम अपने क्वेश्चंस को वहीं से आगे बढ़ाते हैं और आज मैं आपको सिर्फ इसके क्वेश्चंस कराऊंगा। अभी तक जितने हमने कॉन्सेप्ट सीखे हैं उनके आधार पर क्वेश्चंस करेंगे। एक दो कॉन्सेप्ट और नया आ सकता है। बाकी हमने अभी तक चौदह क्वेश्चंस कर लिया है। अब हम पंद्रहवा क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए पंद्रहवें क्वेश्चन में क्या है, पी आर पी आर समांतर है क्यू यू के, यानी पी आर समांतर है क्यू यू के, और हमें निकालना है पी आर एस। कोण पी आर एस, जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था, इसमें जो बीच में लिखा होता है वो कोण निकालना होता है हमें। आर कहाँ लिख रहा है, ये लिख रहा है आर, तो हमें ये कोण निकालना है पी आर एस, हमें ये कोण निकालना है। अब देखिए हम इस कोण को कैसे निकालते हैं। हमें पता है ये कोण नब्बे डिग्री, ये कोण तीस डिग्री। अगर हम, ये एक त्रिभुज है, ये एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, और हमने जैसे कि कल बहुत अच्छे से सीखा था, त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। यानी अगर ये एक त्रिभुज है और इसका बाह्य कोण निकालना है हमें, ये बाह्य कोण निकालना है, तो ये ये कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। इसका मतलब ये कोण 90 और 30 120 के बराबर हो गया। ये कोण 90 और 30 120 के बराबर हो गया। हमने कल एक कॉन्सेप्ट और सीखा था, यदि दो समांतर रेखाएं हैं, यदि दो समांतर रेखाएं हैं और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काट देती है तो उस पर चार कोण बनते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। पहला कोण पहले के बराबर, दूसरा कोण दूसरे के बराबर, तीसरा कोण तीसरे के बराबर, चौथा कोण चौथे के बराबर। इन्हें संगत कोण कहते हैं। इसी तरह यहाँ पर भी चार कोण है और इसी तरह यहाँ पर भी चार कोण है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। यानी अगर ये कोण 120 डिग्री है तो ये कोण भी 120 डिग्री होगा। हमारा आंसर पी कोण पी आर एस बराबर 120 डिग्री। एक बार फिर से समझते हैं हमने इस इस क्वेश्चन को कैसे किया। हमें दिख रहा था ये एक त्रिभुज है और ये इस त्रिभुज का बाह्य कोण है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है। यानी ये कोण इन दोनों कोण के योग के बराबर है, नब्बे और तीस एक सौ बीस। इस कोण इस कोण का मान आया एक सौ बीस। अब हमने समझ समझ रखा है दो समांतर रेखाओं को जब तीसरी तिर्यक रेखा काटते हैं तो उन पर चार कोण बन जाते हैं। पहला कोण पहले के बराबर होता है, दूसरा कोण दूसरे के, और तीसरा तीसरे के, चौथा चौथे के। इसी तरह हमने यहाँ पर देखा था तीसरा कोण तीसरे के बराबर है। अगर ये कोण 120 डिग्री है तो ये कोण भी 120 डिग्री का होगा। हमारा आंसर आया कोण पी आर एस बराबर 120 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। <clears throat> देखिए हमें इसमें निकालना है कोण ए प्लस कोण दो प्लस कोण तीन प्लस कोण चार प्लस कोण पांच प्लस कोण छह का मान। देखिए हम इस क्वेश्चन को पहले कैसे समझाते हैं। इसमें दो ट्राइंगल है, यानी दो त्रिभुज है, एक ऐसा त्रिभुज है, इस पर कौन कौन से कोण बना है, कोण दो बना है, कोण चार बना है, और कोण छह बना है, यानी दो चार छह, और एक त्रिभुज ये है, एक ट्रायंगल ये है। इस पर कौन कौन से कोण है, एक ये कोण है और एक ये कोण है और एक ये कोण है। हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, यानी कोण एक प्लस कोण तीन प्लस कोण पांच बराबर 180 डिग्री। इसी तरह इसके भी तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, कोण दो प्लस कोण चार प्लस कोण छह बराबर 180 डिग्री। यानी जब हम इन सभी को जोड़ते हैं, कोण एक से लेकर कोण छह तक जोड़ते हैं, तो इन सभी का मान 360 डिग्री आता है। यानी कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण तीन प्लस कोण चार प्लस कोण पाँच प्लस कोण छह बराबर 360 डिग्री। वैसे हमारे पास इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी है, जब भी स्टार वाली फॉर्म का क्वेश्चन आ जाए और हमें कोण निकालना है, उसके सभी कोणों का योग क्या है, तो हमें क्या करना है, n minus four into one eighty degree. N यहाँ पर क्या है, n कोणों की संख्या है, n कोणों की संख्या। देखिए कैसे, कोण कितने कोण है, एक दो तीन चार पांच छह, छह कोण बने हैं इसमें, छह, तो n का मान छह, छह माइनस चार इंटू वन एट्टी डिग्री, छह में से चार कम क्या दो, दो गुणा वन एट्टी, यानी बराबर आ गया 360 डिग्री के। और हमारा आंसर भी क्या आया था, 360 डिग्री। जब भी स्टार वाली फॉर्म का क्वेश्चन आ जाए और उसके हमें सभी कोणों का योग निकालना हो तो n minus four into one eighty degree, n क्या है, n कोणों की संख्या है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए जैसे कि ये क्वेश्चन भी स्टार की फॉर्म का ही क्वेश्चन है और अभी हमने समझाया जब भी स्टार की फॉर्म का क्वेश्चन आ जाए और उनके सभी कोणों का योग निकालना हो तो उसके लिए हमारे पास क्या शॉर्ट ट्रिक है, n minus four into one eighty degree, one eighty degree. अब इसमें n क्या है, n कोणों की संख्या है। कितने कोण है, एक दो तीन चार पांच, पांच कोण है, यानी n का मान पांच, पांच माइनस चार गुणा एक सौ अस्सी डिग्री, पांच में से चार कम किया एक, एक गुणा एक सौ अस्सी डिग्री, तो इसका मान आया 180 डिग्री। यानी इसके सभी कोणों का योग 180 डिग्री। और हमें निकालना भी यही था, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी प्लस कोण डी प्लस कोण ई बराबर 180 डिग्री हमारा आंसर आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अठारहवें क्वेश्चन से। इसमें बताया गया है ए बी समांतर है डी ई के, ए बी समांतर है डी ई के और एक्स की वैल्यू निकालनी है। देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, हम इन दोनों रेखाओं के समांतर एक तीसरी रेखा खींचेंगे, इन दोनों के समांतर एक तीसरी रेखा खींचेंगे।
हमें ये नहीं पता है ये कोण कितना होगा और ये कोण कितना होगा, हमें सिर्फ इतना पता है ये पूरा कोण पांच एक्स है। हम ये नहीं कह सकते हैं कि ऊपर ढाई एक्स और नीचे ढाई एक्स, ऐसा नहीं है कि बराबर बराबर इस रेखा ने इन इस कोण को बराबर समद्विभाजित किया है, हमें ये नहीं पता है। सिर्फ हमने इन दोनों रेखाओं के समांतर एक तीसरी रेखा खींच दिया। अब देखिए हमारे कुछ कॉन्सेप्ट है, यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो ये कोण इस कोण के बराबर होता है, इन्हें बोलते हैं एकांतर अंतःखंड के कोण। एकांतर अंतःखंड के कोण। अगर ये कोण तीन एक्स है तो ये कोण भी तीन एक्स होगा, अगर ये कोण तीन एक्स है तो ये कोण भी तीन एक्स होगा। अब दूसरा कॉन्सेप्ट है, यदि दो रेखाएं समांतर है और कोई तीसरी तिर्यक रेखा उन्हें डिवाइड करती है तो इन दोनों कोणों का योग, इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, यानी ये रेखा इसके समांतर है तो ये कोण और ये कोण, इन दोनों का योग 180 डिग्री। अगर एक कोण आठ एक्स है तो दूसरा क्या है, 180 माइनस आठ एक्स, एक सौ अस्सी माइनस आठ एक्स। यदि दो कोणों का जोड़ 180 डिग्री है और उनमें से एक कोण आठ एक्स है तो दूसरा क्या होगा, 180 में से आठ कम कर दो, 180 माइनस आठ एक्स। अब हमें पता लगा ऊपर कोण 180 माइनस आठ एक्स और नीचे तीन एक्स, यानी इन दोनों का जोड़ पांच एक्स के बराबर है। इन दोनों, इस कोण और इस कोण का जोड़ इस पूरे कोण के बराबर है, यानी 180 माइनस आठ एक्स प्लस तीन एक्स बराबर पांच एक्स। एक सौ अस्सी माइनस आठ एक्स ऊपर वाला कोण और तीन एक्स नीचे वाला कोण, और बराबर किसका आएगा, पूरे कोण के। पूरा कोण क्या है, पांच एक्स। एक सौ अस्सी आठ माइनस आठ एक्स प्लस तीन एक्स माइनस पांच एक्स बराबर पांच एक्स, पांच एक्स को उधर ले गए बराबर दस एक्स, यानी एक्स बराबर अट्ठारह डिग्री। एक्स का मान आ गया अट्ठारह। क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, उन्नीसवां क्वेश्चन से। देखिए इस क्वेश्चन में क्या बताया गया है, ए बी समांतर है सी डी के, ए बी समांतर है सी डी के और एक्स का मान निकालना है। ए बी समांतर है सी डी के और एक्स का मान निकालना है। हमने कल एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से सीखा था। अगर कोई ऐसा चित्र है और इस कोण का मान एक्स डिग्री है और इस कोण का मान वाई डिग्री है, पिछली क्लास में जिसने नहीं देखी होगी वो उस क्लास को देख ले। और अगर इस कोण का मान एक्स डिग्री है और इसका मान वाई डिग्री है तो इन दोनों का, इस कोण का मान एक्स प्लस वाई डिग्री होता है। अगर हम इसी बेसिस पर इस क्वेश्चन को करें तो हमें ये कोण तो पता है 40 डिग्री, लेकिन ये कोण नहीं पता है। लेकिन हमें पता है ये एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर बने कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 120 डिग्री है तो ये कोण 60 डिग्री होता है, ये कोण 60 डिग्री होता है। अब ये मान लीजिए x है, ये मान लीजिए y है, तो ये कोण क्या होना है, x प्लस वाई, यानी इन दोनों के जोड़ के बराबर ये कोण होता है, इन दोनों के जोड़ के बराबर ये कोण होता है, यानी टू एक्स प्लस तीस बराबर साठ प्लस चालीस, टू एक्स प्लस तीस बराबर सौ, टू एक्स बराबर सत्तर, यानी x का मान आ गया पैंतीस डिग्री, x का मान आ गया पैंतीस डिग्री और x का मान हमें निकालना था। अगर किसी की समझ में ये नहीं आया तो मैं इसे दोबारा समझा देता हूँ कैसे होता है ये। ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर हैं। हम यहाँ पर कोई तीसरी रेखा इनके समांतर खींचते हैं। हमें पता है ये दोनों रेखाएं समांतर हैं। अगर ये कोण x डिग्री है तो ये कोण भी x डिग्री होगा, क्योंकि एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं, एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। अगर ये कोण y डिग्री है तो ये कोण भी y डिग्री होगा, क्योंकि एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। अगर दो समांतर रेखा है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटते हैं तो ये दोनों कोण आपस में बराबर होते हैं। इसी तरह ये दो, दोनों कोण आपस में बराबर होते हैं। अब हमें क्या पता लगा ये पूरा कोण क्या है, पूरा कोण है x प्लस वाई डिग्री, और x क्या है ये और y क्या है ये। इसी तरह हमने यहाँ पर क्या है, इस कोण को चालीस मान चालीस है और ये हमने निकाला है साठ डिग्री, यानी इन दोनों का योग इस कोण के बराबर होगा। टू एक्स प्लस तीस बराबर साठ प्लस चालीस, यानी x बराबर पैंतीस डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बताया गया है आर एस टी एक सौ चालीस डिग्री, आर एस टी एक सौ चालीस डिग्री, पी क्यू आर एक सौ पंद्रह डिग्री, पी क्यू आर एक सौ पंद्रह डिग्री और पी क्यू समांतर है, पी क्यू समांतर है एस टी के। हमें निकालना है क्यू आर एस का मान, हमें निकालना है क्यू आर एस का मान, हमें निकालना है क्यू आर एस का मान, हमें ये कोण निकालना है, हमें ये कोण निकालना है। देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं। हम इसके समांतर एस टी के समांतर एक रेखा खींचते हैं। हमें पता है यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटती है तो उस पर चार कोण बनते हैं, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तीसरा कोण तीसरे के बराबर होगा। अगर ये कोण 140 डिग्री है, ये कोण 140 डिग्री है तो ये कोण भी 140 डिग्री होगा, ये कोण भी 140 डिग्री होगा। अब हमें ये देखना है, ये एक त्रिभुज बन गया, ये एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, ये त्रिभुज का बाह्य कोण है, ये त्रिभुज का बाह्य कोण है। त्रिभुज का बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी ये 140 डिग्री इन दोनों कोण के योग के बराबर है। अब हमें ये कोण मिल सकता है, ये एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 115 डिग्री है तो ये कोण पैंसठ डिग्री, ये कोण पैंसठ डिग्री। अब हमें पता है 140 डिग्री इन दोनों के योग के बराबर है, इसे x डिग्री मान लीजिए, यानी पैंसठ प्लस x बराबर 140, x बराबर 140 माइनस पैंसठ, यानी x बराबर पिछहत्तर डिग्री। दोबारा समझिए क्या समझाया मैंने। <clears throat> हमने इस रेखा को आगे बढ़ाया जो एस टी के समांतर है। हमें पता है यदि दो रेखाएं समांतर है तो इनके संगत कोण बराबर होते हैं, ये कोण इसके बराबर होगा, इसी तरह ये कोण इसके बराबर है। अगर ये 140 डिग्री है तो ये भी 140 डिग्री होगा।
अब हमें पता है ये एक त्रिभुज बन गया, ये एक त्रिभुज बन गया। त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी ये 140 डिग्री इन दोनों के योग के बराबर है। हमें इस कोण का पता है क्योंकि ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बने सभी कोण 180 डिग्री के होते हैं। अगर ये 115 डिग्री का है तो ये पैंसठ डिग्री का है और पैंसठ प्लस एक्स बराबर 140। इस तरीके से हमने एक्स का मान पिछहत्तर डिग्री निकाल दिया। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इक्कीसवें क्वेश्चन करते हैं। इसमें बताया गया है कोण डीसीई निकालना है। कोण डीसीई, जैसे कि हमने बताया बीच वाला कोण निकालना होता है डीसीई, यानी हमें ये कोण निकालना है। कोण BAE 115 डिग्री, BAE ये कोण 115 डिग्री और AEC, AEC यानी ये कोण 40 डिग्री। और इसमें एक इंफॉर्मेशन और है, BA समांतर है DF के, BA समांतर है DF के, BA समांतर है DF के, यानी ये रेखा इसके समांतर है। हमें पता है यदि दो रेखाएं समांतर है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटती है तो संगत कोण बराबर होते हैं, यानी ये कोण इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर और ये कोण इस, इसके बराबर। इसी तरह इसमें ये अगर 115 डिग्री है तो ये कोण भी 115 डिग्री होगा। देखिए इसमें चार कोण बनते हैं। कितने कोण बनते हैं? चार। जब एक रेखा को दूसरी रेखा डिवाइड करती है, काटती है, तो उस पर चार कोण बनते हैं। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अगर ये दोनों रेखाएं समांतर है तो पहला कोण पहले के बराबर होता है, यानी ये दोनों कोण बराबर, ये दोनों कोण बराबर, इसी तरह ये दोनों कोण बराबर और इसी तरह ये दोनों कोण बराबर। तो हमने अगर ये 115 डिग्री था, ये भी 115 डिग्री हो गया। अब हमें पता है CFE एक त्रिभुज है, CFE एक त्रिभुज है और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 115 है और ये 40 है तो ये कोण कितना होगा? 115 प्लस 40 प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, यानी 155 प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, एक्स बराबर 25 डिग्री। एक्स का मान कितना आ गया? 25 डिग्री, यानी ये कोण 25 डिग्री आ गया। अगर ये कोण 25 डिग्री है तो ये एक स्ट्रेट लाइन है, यानी एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बने कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 25 डिग्री है तो इस कोण का मान आ गया 155 डिग्री, इस कोण का मान आ गया 155 डिग्री। DCE बराबर 155 डिग्री। कैसे? ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 25 है तो इसमें क्या जोड़ना होगा जो 180 हो जाए? 25 प्लस 155 बराबर 180 डिग्री। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसमें बताया गया है कोण POS, कोण POS, POS यानी ये 130 डिग्री। कोण Q S R, Q S R यानी ये कोण 40 डिग्री, और पी क्यू समांतर है आर एस के, पी क्यू समांतर है आर एस के, और हमें निकालना है कोण क्यू पी ओ और कोण P O Q, Q P O यानी हमें ये कोण निकालना है, और P O Q, P O Q ये कोण भी निकालना है। हमें इन दोनों कोण को निकालना है। देखिए इसमें क्या बेहतरीन लॉजिक लग रहा है। पी क्यू समांतर है आर एस के, अगर पी क्यू समांतर है आर एस के यानी ये दोनों रेखाएं एक दूसरे के समांतर है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। यानी ये कोण इस कोण के बराबर होगा, ये कोण इस कोण के बराबर होगा। अगर ये कोण 40 डिग्री है तो ये कोण भी 40 डिग्री होगा, ये कोण भी 40 डिग्री होगा। अब हमें पता है ये एक सीधी रेखा है, ये एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर बने सभी कोण 180 डिग्री के होते हैं। अगर ये 130 है तो ये कोण 50 डिग्री का होगा, क्योंकि 130 और 50 180। हमें ये कोण तो मिल गया, यानी पी ओ क्यू कोण पी ओ क्यू बराबर 50 डिग्री आंसर आ गया। अब हमें निकालना है Q P O, Q P O हमारे पास ये कोण है 50 डिग्री और ये कोण है 40 डिग्री, और हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। 50 और 40 90 और 90 180, यानी हमारा ये कोण 90 डिग्री आ गया, यानी क्यू पी ओ बराबर 90 डिग्री। एक बार फिर से देख लीजिए इस क्वेश्चन को, इसमें बताया गया था पी क्यू समांतर है आर एस के। जब दो समांतर रेखाएं होती है और उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा डिवाइड करती है तो एकांतर अंतःखंड के कोण बराबर होते हैं। एकांतर अंतःखंड के कोण, ये कोण इसके बराबर, ये कोण इसके बराबर है, यानी अगर ये 40 डिग्री है तो ये भी 40 डिग्री होगा। अब हमने देखा ये एक स्ट्रेट लाइन है, यानी ये एक सीधी रेखा है और इस पर दो कोण बने हैं, एक कोण ये और एक कोण ये। इस कोण का मान एक 130 डिग्री है, इस कोण का मान 130 डिग्री है, और सीधी रेखा पर बने दोनों कोणों का योग 180 डिग्री, 130 ये और 50 ये, यानी ये कोण 50 डिग्री आ गया। एक आंसर हमारा ये निकल गया। हमें ये निकालना है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, 50 और 40 90 और 90 180, यानी इस, इस कोण का मान 90 डिग्री। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
हम तेईसवां क्वेश्चन करते हैं। इसमें हमें बताया गया है पी क्यू समांतर है आर एस के, पी क्यू समांतर है आर एस के, और हमें निकालना है कोण एक्स वाई जेड, यानी बीच का कोण एक्स वाई जेड, यानी ये कोण निकालना है हमें। देखिए हम इस कोण को कैसे निकालते हैं। हमें पता है ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है। इस पे तीन कोण बने हैं, एक दो तीन, एक तो कोण 120 डिग्री का है, दूसरा कोण 30 डिग्री, यानी 120 और 30 150, और हमें कितना करना है 180, यानी इस कोण का मान 30 डिग्री आ गया, इस कोण का मान 30 डिग्री आ गया। देखिए 30 और 30 60 और 120 180, और सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, यानी हमें ये कोण मिल गया। अब हमें ये कोण निकालना है, अगर हमारा ये कोण निकल जाए तो उससे ये कोण बहुत आसानी के साथ निकल जाएगा। अब हमें पता है यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर उन्हें कोई तीसरी तिर्यक रेखा काटती है तो इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, इन दोनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अगर ये कोण 120 है तो इस कोण का मान 60 डिग्री, अगर ये कोण 120 डिग्री है तो इस कोण का मान 60 डिग्री। अब हमें पता है इस सीधी रेखा पर बने तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होगा, 60 और 60 120, और ये कोण कितना हो गया 60 डिग्री, यानी ये कोण भी कितना हो गया 60 डिग्री। अगर ये कोण 60 डिग्री है और ये कोण 30 डिग्री है, यानी 60 और 30 90, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग यानी त्रिभुज एक्स वाई जेड में एक कोण 60 डिग्री, दूसरा कोण 30 डिग्री, तो तीसरा कोण कितना होगा 90 डिग्री। देखिए एक कोण 60 दूसरा 30, इसे कोई नाम दे दीजिए, मान ले ए है, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 60 और 30 90, 90 को उधर ले गए 180 माइनस 90 यानी ए बराबर 90 डिग्री। हमारा कितना आ गया 90 डिग्री। एक बार फिर से समझते हैं इस क्वेश्चन को। इसमें हमें ये कोण निकालना है। देखिए हमने इस क्वेश्चन को कैसे किया है। हमें पता है ये एक सीधी रेखा है, ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री। एक कोण 120 का, दूसरा 30, 120 और 30 150। हमें तीसरे कोण को कितना करना होगा 30 डिग्री, यानी अब तीनों का योग 180 आ गया। और हमें पता है यदि दो रेखाएं एक दूसरे के समांतर है तो उनका योग 180 डिग्री होता है। अगर ये 120 है तो ये कितना होगा 60 डिग्री। और फिर से हमें पता है ये एक सीधी रेखा है और सीधी रेखा पर बने सभी कोणों का योग 180 डिग्री, 60 और 60 120, और ये कितना आ गया 60। और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 60 और 30 90 और 90 और 90 180, यानी हमारा ये कोण 90 डिग्री आ गया। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वैसे तो मैंने कल इस क्वेश्चन को डायरेक्टली आपको समझाया था, इसमें हमें y का मान निकालना है। मैंने कहा था जब भी ऐसा ऐसी आकृति आ जाए, ये कोण दिया हो, बीटा, ये कोण अल्फा और ये कोण गामा। और हमें ये कोण निकालना हो, ये कोण एक्स, ये कोण इन तीनों के योग के बराबर होता है, यानी x बराबर alpha plus beta plus gamma, x बराबर alpha plus beta plus gamma, यानी ये कोण इन तीनों के योग के बराबर होता है। लेकिन हमें इस कोण में y डिग्री निकालना है और हमें पता है एक बिंदु के चारों ओर 360 डिग्री का कोण बनता है, एक बिंदु के चारों ओर 360 डिग्री का कोण बनता है। तो हमें ये कोण निकालना है, ये कोण निकालना है, तो यानी ये पूरा कोण 360 का है। अगर हम 360 में से ये घटा दें तो हमारा ये कोण निकल जाएगा, यानी y बराबर 360 डिग्री माइनस x, और x का मान क्या है, इन तीनों का योग, यानी y बराबर 360 minus alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma. हो सकता है किसी की समझ में ये ना आया हो कि ये कैसे आ गया x का मान डायरेक्टली। वैसे हमने पिछली क्लास में ये प्रूफ भी किया है, ये x डिग्री है और ये बीटा है, ये अल्फा है और ये गामा है। तो हमने x के बराबर alpha plus beta plus gamma एकदम से कैसे रख दिया, ये हमने पिछली क्लास में समझाया था, लेकिन मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ। इस रेखा को हम आगे की ओर बढ़ाते हैं। ये एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज का बाह्य कोण है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी इस त्रिभुज का ये बाह्य कोण अंतः कोण के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी ये अल्फा प्लस बीटा। अब ये भी एक त्रिभुज है और ये त्रिभुज का बाह्य कोण है। अब त्रिभुज का बाह्य कोण त्रिभुज के अंतः कोणों के सम्मुख कोणों के योग के बराबर होता है, यानी alpha plus beta plus gamma आ गया। यहां से हमें डायरेक्टली फॉर्मूला मिल जाता है। अगर ऐसी आकृति में हमें इस कोण का मान निकालना है, इस कोण का, तो 360 में से इन तीनों को जोड़कर घटा दो, यानी ये y बराबर 360 minus x plus y plus z या alpha plus beta plus gamma. आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, बाकी कल की क्लास में करेंगे। हमने आज 10 क्वेश्चंस किए हैं, आज की क्लास छोटी रखते हैं और कल की क्लास में कुछ कॉन्सेप्ट सीखेंगे और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।